तो हालो बात करने वाले हैं कि हमारा बैंक में मगवाइल मअँच आ हो ने के बाद वी और जो बैंक का ब्लेंग का ऊप फटाने के क्षात हम चाहिए यerved काफी लोग मतलब कर आए कि मेरा अइक्विस्टर अपनी कर पा alt तो क्या रीजन है क्यों नहीं कर पा रहा हूं तो आज की वीडियो से लेकर बात करने वाला हूं क्या रीजन है जिसके वैसे हमारा मोवाइल नमर रजिटर होने के बाद भी हम मिस कॉल के दौबार अपना बैंक का इंपरमिशन जो है नहीं जान सकते हैं तो अगर आपको सब दोस्तों को डोले के लिए करने नमस्कार दोस्तों मैं सभी का टूदर चले में फिर से को लुए बहुत-बहुत स्वागत है तो उच्छे दूपर वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों तरह तरह कि आपको जह है प्लिकेशन मिल जाएंगे प्लेश्टोर से और काफी लोग जो है सभी अप्लिकेशन का इस्तमाल करते हैं और मतलब प्रोपर लिए वर्क करता है तो काम तो करेंगा है तो कि मतलब काफी ऐसे लोग है जो की मतलब चाहते हैं कि मिस्कॉल के दोवारा जो अपना बैंक का इंफिर्मिशन हम चेक कर ले और उसको जो है पता नहीं होता है कि किस नमर पर हम मिस्कॉल करें तो इस तरह मेरे पास भी एक अप्लिकेशन है जिसके यहां पर देख सकते हैं तो जिससे हम भी मतलब आज मैं आपको एक् सब्सक्लिण आपको कर सब्सक्राइब देख है एक है जुआ के सब्सक्राइब को थीए क्लिक और मैंटर करने शनीियूरे सामने घंटी बज रहा है होने के बाद आपको वेट करना है कुछी सेकेंडरों में आपको मोगाईल में जो एक मेसेज आएगा और यहां पर देखेंगे मेरा bank balance कुछी तरह सब दिखा रहा है तो मतलब इस तरह बहुत यह असानी जो है आपना bank balance जो है सकते हैं मिस कॉल के दवारा पिए रहा दोस्तों इसके लिए जो कि मतलब जिसको होता है अपना जो निएक बलन कर भाते न्था लेकिन यह काफी लोगा जो मतलब कहते है कि इसके में शब्स का पाइदा नहीं उठा प्रवाइल सकते हैं तो यहां पर मतलब हम देखते हैं Central Bank of India इसे मुझे क्लिक करते हैं उस पर सेम प्रोसिस मुझे करना है मिस कॉल बैलेंज और हाँ पर मतलब चेक बैंक बैलेंज मंद्स सिंपल इस पर क्लिक करना यहां पर वहीं mobile network not available आएगा तो इसलिए फिर से हमको जो है बैक आना है होम पर क्लिक करना और इसको पर डैलेटर में जाना वहां पर दोस्तों नमबर जो यहां पर आ गया होगा तो फिर से हमको जो इस पर क्लिक करके यहां पर कॉल करना है साफ़ से कट जाना चाहे और कट गया है और इसके बाद यहां पर देखे ज्लों कोई साभ मेस्ज नहीं आएगा आप यहां पर gats कींजिगा था में wait करके दिखाता हूं आपको क्योंकि दोस्तों मैं इसको practically करके देख चुका हूँ, यहाँ पर दोस्तों कोई message नहीं आएगा, तो यहाँ पर region क्या है, मेरा mobile number ऐसा नहीं है, तो मेरा mobile number bank से register नहीं है, मेरा mobile number bank से link है, फिर भी यहाँ पर miss call का सुबधा जो यहाँ पर available नहीं है, तो यहाँ पर कारण क्या ह पर रहा है, region वही है दोस्तों कि मेरे account में miss call का सुबधा जो एक्टिवेट नहीं है, जो कि मुझे कराना होगा, हाँ दोस्तों यहाँ पर आपको यह बात ध्यान में रखना होगा, अगर मतलब आपका mobile number bank से link है, रजिस्टर है, फिर भी आप miss call का सुबधा जो नहीं उठा पा रहे है, miss call से अपना account का information नहीं चेक कर पा रहे है, तो यहाँ पर आपको अपना branch में जाना है, ब्रांच में विजिट करने के बाद वहाँ पर आपको जो है, अपना bank में miss call का सुबधा जो एक्टिवेट करना है, हाँ दोस्तों आपका account number पे miss call का सुबधा एक्टिवे तो यहाँ पर दोस्तों simple fund है, हाँ दोस्तों कोई जिदा problem नहीं है, simple reason वही है कि आपका account number है, उस पर दोस्तों miss call का service जो है एक्टिवेट नहीं है, जो कि आपको एक्टिवेट करना होगा, तो इसके लिए आपको ब्रांच जाना होगा, यहाँ पर दोस्तों एक खुश कब वीडियो बना रखा हूँ कि मैं बहुत ही आसानी से कुछ step को आपको follow करना है, और उसके मदद से दोस्तों आप अपना account में miss call का service जो है एक्टिवेट कर पाएंगे, लेकिन दोस्तों वहीं पर other bank वाले जिसका मतलब कोई और bank है, उसके लिए दोस्तों आपको ब्रांच मे चेक कर सकते हैं, यही कुछ region है, बरा कोई region नहीं है, तो मतलब काफी लोग कहते हैं कि मेरा mobile register है, तो रजिस्टर है वो बात अलग है, लेकिन दोस्तों miss call का service एक्टिवेट करना होगा, यह automatic एक्टिवेट नहीं होता है, तो आपको यह बात ध्यान में रखना होगा, थैंक शारा पंड़ा आपको समझ में आगया होगा, तो धैंकियो आज कली अगरे बार मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ, अगरत विचार लोगा लाइक करें, वं तो शेर करें, और आपको में कुछ सवाल होते को हैं, लिख सकते हैं, इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं कि तो सफिर में नए वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई